आज हम पढ़ेंगे कुछ ऐसे तथ्यों के बारे में जो नंबर सिस्टम यानी संख्या पद्धति के सवालों को हल करने में आपकी मदद करेगा और आप आसानी से संख्या पद्धति के सवालों
हल कर पाएंगे। तो आइए देखते हैं। तथ्य एक, किन्हीं दो परिमेय संख्याओं का योगफल, अंतर और गुणनफल सदैव परिमेय होता है। दूसरा तथ्य है, कोई वास्तविक संख्या या तो परिमेय होती है अथवा अपरिमेय। तीसरा तथ्य है, एक परिमेय संख्या में शून्येतर परिमेय संख्या से भाग देने पर परिमेय संख्या ही प्राप्त होती है। चौथा तथ्य है, शून्य से भाग देना अपरिभाषित है, यानी अनंत प्राप्त होता है। पांचवा तथ्य, एक परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का योग सदैव सॉरी, योग और अंतर सदैव एक अपरिमेय संख्या होता है। छठा सवाल, छठा तथ्य, शून्येतर परिमेय संख्या और अपरिमेय संख्या का गुणनफल सदैव अपरिमेय होता है। इस प्रकार आप इन तथ्यों को कंठा कंठाग्र करेंगे और शुद्ध शुद्ध याद करेंगे ताकि समय आने पर काम दे सके। इसके बाद आगे हम बढ़ते हैं। सातवां तथ्य, प्रत्येक पूर्णांक भी परिमेय संख्या है। आठवां तथ्य, किसी परिमेय संख्या के हर पर उसके दशमलव मान का शांत अथवा अशांत होना निर्भर करता है। यदि हर के अभाज्य गुणनखंड में दो और पाँच के अतिरिक्त कोई अन्य अभाज्य खंड हो तो परिमेय संख्या का दशमलव निरूपण अशांत होगा। शांत दशमलव निरूपण के लिए शर्त है कि परिमेय संख्या के सरलतम रूप के हर का अभाज्य गुणनखंड केवल दो हो या केवल पाँच हो अथवा दो और पाँच से युक्त हो, इसके अतिरिक्त कोई गुणनखंड उसमें शामिल न हो। नौवां तथ्य है, किसी परिमेय संख्या में शून्येतर परिमेय संख्या से भाग देने पर सदैव अपरिमेय संख्या प्राप्त होती है। दो अपरिमेय संख्याओं का गुना भाग जोड़ घटाव सब कुछ वास्तविक संख्या होता है।